एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है आज हम चार धाम यात्रा पर चर्चा करेंगे हिंदू धर्म की पौराणिक कताओं के अनुसार यदि कोई वेक्ति अपने जीवन काल में एक बार चार धाम की यात्रा कर ले तो वह सभी पापों से मुक्त हो जात होता है यही द्रडविश्वास दुनिया भर के हजारों हिंदू तीर्थ यात्रियों को चार धाम यात्रा के लिए प्रेरित करता है चार धाम यात्रा प्राकर्तिक सुंदर्था के शोकिन लोगों के लिए भी किसी जन्नत से कम नहीं इस यात्रा में आपको स्वच्छ एव इसमें कोई दोमत नहीं है कि चारधाम यात्रा हिंदुओं में सबसे लोग प्री अध्यत्मिक यात्राओं में से एक है। बरसात के महिनों जुलाई तथा अगस्त में यात्रा करना बहुत ज़्यादा खतरनाक माना जाता है। अब आपके सामने सबसे बड़ा सवाल यह उत्पन होता है कि इस पवित्य यात्रा की शुरुवात कहां से करें। तो इसका जवाब है कि चारधाम यात्रा एक निश्चित अनुक्रम का अनुसरन करती है। चारधाम यात्रा हमेशा यमनोत्री धाम से शुरू होकर गंगोत्री, केदारनात्र और बदरिनात धाम पर जाकर समाप्त होती है। इसलिए आप अपने घ्रनगर से सबसे पहले हरिद्वार आएं। घ्रिद्वार से ही गंगोत्री धाम की यात्रा प्रार्म की जाती है। हरिद्वार के लिए पूरे देश के बड़े शहरों से ट्रेन तता बसे चलती हैं। आप दिल्ली से भी आराम से हरिद्वार पहुंच सकते हैं। दिल्ली से हरिद्वार की बस से दूरी लगबक 237 किलोमेटर है। तता यात्रा में 4 घंटे का समय लगता है। दिल्ली हरिद्वार रूट पर लगबक 30 ट्रेने भी चलती हैं। आप अपनी सुविधानुसार हरिद्वार पहुंच सकते हैं। प्रयास कीजीगा कि आप हरिद्वार दोपर तक पहुंच जाएं। हरिद्वार पहुंचने के बाद आप टेक्सी से अपने द्वारा बुक आनलाइन होटल में चेकिन करें। यदि आपने होटल आनलाइन बुक नहीं की है, तो आप हरकी पोड़ी के पास धर्मशाला या किसी होटल में जाकर सीधे भी बुकिंग कराकर वहाँ ठहर सकते हैं। धर्मशाला का किराया केवल 200 रुपे से 500 रुपे के बीची होता है। इसके बाद आप फ्रेश होकर या हरकी पोड़ी पर गंगा जी में स्नान करके हरकी पोड़ी पर ही किसी भोजनालाए में लंच कर लें। लंच करने के बाद आप टेक्सी से हरिद्वार के मंसा देवी मंदिर के दर्शन करने जाएं। इस मंदिर तक जाने के लिए केबल कार की सुविधा उपलब दे। यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो उन्हें इस केबल कार राइड में बहुत मज़ा आएगा। इसके बाद आप चंडी देवी मंदिर, भारत माता मंदिर, स्वामी विवेकनन पारकादी देखने जा विदेशी टूरिस्ट भी बहुत बड़ी संख्या में आते हैं। गंगा आरती में शामिल होने के बाद आप हर की पोड़ी पर किसी भोजना लाय में भोजन करें तथा अपनी होटल या धर्मशाला में जाकर विश्राम करें। इस प्रकार आपकी चार धाम यात्रा का पहल होटल से चेक आउट करें। इसके बाद आप हर की पोड़ी के टेक्सी स्टेंड से जान की चट्टी तक के लिए टेक्सी बुक करें। जान की चट्टी तक बस से वाभी उपलबते हैं परन्तु टेक्सी से जाने का फायदा यह होगा कि आप रिशिकेश आधी जगों पर घ एक सी बुक कर सकते हैं। हरिद्वार से जान की चट्टी तक की दूरी 221 किलोमेटर है तता रुकते रुकते जाने पर लगबग 7 घंडे का समय लगता है। अब आप हरिद्वार से रिशिकेश की और प्रस्थान करें। रास्ते में लक्ष्मन जुला भी देखें। रिशि से आप नरेंद्र नगर, चमाब, ब्रह्माखाल, बर्कोट, स्याना चट्टी, हनवान चट्टी, फूल चट्टी होते वे जान की चट्टी पहुचेंगे। जान की चट्टी पहुचते पहुचते आपको शाम हो जाएगी। जान की चट्टी में आपको रात में ठहरना क्योंकि जान की चट्टी से आपको अगले दिन पेदल पेदल यमनोत्री धाम तक पहुचना है, जान की चट्टी में रुकने के लिए साधरन होटल या रेस्ट हाउस बहुत सस्ते रेट में मिल जाएंगे, यहीं पर आप भोजन करें तता रात में विश्राम करें, इस प्रक जान की चट्टी से यमनोत्री धाम केवल 6 किलमेटर दूर है, यदि आपके साथ बुजुर्ग लोग हैं, तो आप जान की चट्टी से पिठ्टू अर्थात घोड़ा भी कर सकते हैं, जो उन्हें यमनोत्री धाम तक लेकर जाएगा, यमनोत्री धाम पहुचकर आप यमनोत यमनोत्री मंदर से 14 किलमेटर दूर है, तता रास्ता भी बहुत दुरुगम है, इसलिए यदि आपके साथ भुजुर्ग व्यक्ति हैं, तता बच्चे हैं, तो आप सब तरी शिकुन देखने बिलकुल न जाएं, आप केवल यमनोत्री मंदर तक ही जाएं, तता महां से वा करें, तता होटल से चेक आउट करें, इसके बाद आप जान की चट्टी के टेक्सी स्टेंड से गंगोत्री धाम जाने के लिए टेक्सी बुक करें, जान की चट्टी से गंगोत्री धाम की दूरी 220 किलमेटर है, तता यातरा में लगबग 7 घंटे का समय लगता है, यमनोत्र गंगोत्री धाम पहुंचने के बाद आप अपनी होटल या धर्मशाला में चेकिन करें तता रात का भोजन करने के बाद विश्राम करें अगले दिन आप सुबह स्नान करने के उपरांत गंगोत्री धाम मंदिर के दर्शन करें गंगोत्री धाम मंदिर में जाने के लिए आप कोई यमनुत्री धाम मंदिर की तरह पेदल नहीं चलना पड़ेगा गोर्तलबे की यह मंदिर देवी गंगा को समर्पी थे जो उत्राखंड के उत्तरकाशी जिले में भागी रती नदी के तट परिस्ती थे कहा जाता है कि गंगोत्री धाम वह इस्ताने जहां देवी गंगा पहली बार भागेरत द्वारा एक हजार वर्षों की तपस्या के बाद स्वर्ग से उत्री थी गोरतलबे की गोमुख ग्लेशियर गंगा नदी का वास्तविक स्त्रोथ है जो गंगोत्री मंदिर से 19 किलोमेटर की दूरी पर है गोमुख ग्लेशियर तक जाना हर किसी के लिए संबव नहीं है क्योंकि गोमुख ग्लेशियर तक गाड़ी नहीं जाती है महां तक पेदल ट्रेकिंग करते हुई ही जाना पड़ता है इसलिए हमारी सला है कि आप केवल गंगोतरी मंदिर तक ही जाएं गंगोतरी मंदिर के दर्शन के उपरांत आप भोजन करें तता गंगोतरी धाम में स्थित अन्यधार्मिक स्थानों का भ्रहमन करें इसके उपरांत आप अपनी होटल में रात का भोजन करके रेस्ट करें छटे दिन आप सुबह के ब्रेकफास्ट करें तता होटल से चेक आउट करें इसके बाद आप गंगोतरी धाम के टेक्सी स्टेंड से गोरी कुंड जाने के लिए टेक्सी बुक करें गंगोत्री धाम से आप रूद्र प्रयाग, गुप्तकाश्री, फाटा, रामपूर, सितापूर, सोन प्रयाग होते वे गोरी कुंड तक पहुँचते हैं गोरी कुंड पहुँचने के बाद आप गोरी कुंड में अपनी होटल में डिनर करें तता जल्दी से सो जाएं क्योंकि अगले दिन आपको सुबह सुबह अपनी केदारनाथ धाम के लिए चड़ाई जो शुरू करनी है गोरी कुंड से केदारनाथ पहुँचने के लिए आपको 20 किलोमेटर की ट्रेकिंग अर्थत पेदल चड़ाई करनी होगी गोर्त लभी की चार धाम यात्रा में तीसरा प्रमुग धाम केदारनाथ धाम ही ए केदारनाथ धाम 12 जोत्र लिंगों में शामिल है और यह धाम हिमल्य की गोध में और मंदा किनी नदी के तट के पास इस्थी थे जो आठवी इस्वी में आदी शंकराचारी द्वारा बनवाया गया था केदारनाथ धाम जाने के लिए गोरी कुंड ही अंतिम पॉइंट होता है जहां तक कोई भी परिवन वहान पहुंच सकता है अगर आप गोरी कुंड से केदारनाथ तक की ट्रेकिंग से बचना चाहते हैं तो आप गोरी कुंड से हेलिकाप्टर सेवा से भी केदारनाथ धाम जा सकते हैं अगर आप यह सोच रहे हैं कि गोरी कुंड पहुंचे और आपको हेलिकाप्टर खड़ा मिल जाएगा तो ऐसा नहीं होगा इसके लिए काफी पहले से आनलाइन बुकिंग करानी पड़ती है हेलिकप्टर द्वारा गोरी कुंड से केदारनाथ तथा वापस केदारनाथ से गोरी कुंड का किराया लगबग 5,000 रुपे होता है तथा एक तरफ की यातरा में केवल 10 मिनट लगते हैं हेलिकप्टर से केदारनाथ धाम जाने तथा वापस आने की दोनों फ्लाइटों के बीच आपको केवल 6 गंटे का समय दिया जाता है आपको 6 गंटे के भीतर दर्शन करके वापस आना होता है जैसे यदि आप सुबह 7 बजे के फ्लाइट से केदारनाथ पहुँचे हैं तो आपको दर्शन करके वापस हेली बेट तक एक बजे के पहले पहुँचना होता है वरना आपकी वापसी की टिकट निरस्त हो जाती है तथा आपको वापस पेदल जाना पड़ता है सातवी दिन आप सुबह 4 बजे उड़ जाए तथा गरम पानी से नहा कर अपने परिवार के साथ तयार हो जाए अपने साथ एक एक जूड़ी कपड़ी भी रख ले कुछ खाने पिने का सामान भी रख ले आप 5 बजे तक अपनी होटल से निकल जाए तथा 6 बजे तक केदारनाध धाम के लिए अपनी चड़ाई शुरू कर दे आपको यात्रा मार्ग पर चाय नाश्ते की दुकाने मिल जाएंगी जहां आप आराम से प्रकर्ति का आनल देते हुए चाय नाश्ता करें आप अपने परिवार के साथ इंजॉय करते करते चड़ाई करते जाएं अगर आपको भूक लगे तो रास्ते में कई छोटे छोटे भोजनाले भी मिलेंगे जहां आप हलका फुलका भोजन कर सकते हैं आप आराम से भी चलेंगे तो लगभग दोपर तीन बजे तक केदारनाथ मंदिर तक पहुँच जाएंगे इस पुरी चड़ाई में आपको लगभग 9 घंटे का समय लगेगा गोरी कुंड से सबसे पहले जंगल चट्टी आएगा उसके बाद राम बड़ा जगए आएगी फिर अगला पड़ाओ लिन चोली पड़ता है लिन चोली से 7 किलमेटर दूर केदारनाथ धाम है आप केदारनाथ धाम पहुँचकर सबसे पहले होटल या टेंट बुक करें उसमें अपना जो भी सामान आप सांत लाए हैं वो रखें तथा उसके उपरांत केदारनाथ मंदिर में जो शाम के आरती होती है उसमें शामिलो इस आरती के दौरान आप मंदिर में प्रवेश नहीं कर पाएंगे केवल मंदिर के सामने जो चोक है मुहां से खड़े उकरिये इस आर्थी का आनन्द ले पाएंगे इसके बाद आप केदारनात ट्रस्ट द्वारा संचाली भोजनाले में भोजन करें तथा होटल या टेंट में रेस्ट करें आठवे दिन सुबह स्नान करके आप केदारनात मंदिर में शिवजी के दर्शन के लिए लाइन में लग जाएंगे तो लगबग आठ बजे तक आपको मंदिर में शिवजी के दर्शन हो जाएंगे यदि आप लंबी लाइन में नहीं लगना चाहते हैं तो आप VIP दर्शन परची कटा कर भी दर्शन कर सकते हैं जो की प्रतिवेक्ति लगबग 2100 रुपे की होती है दर्शन करने के बाद आप चाहे नाच्ता करके होटल से या टेंट से अपना सामन वापस लेकर नीचे गोरी कुंड के लिए प्रस्थान करें रास्ते में आप किसी भोजनाले में भोजन भी कर लें गोरी कुंड वापस आकर आप अपनी होटल में विश्राम करें क्योंकि आप इस यात्रा में भहुत ठक जाएंगे नवे दिन आप गोरी कुंड से बदरिनात धाम के लिए टेक्सी बुक करें चार धाम यात्रा का चोथा और अंतिम धाम बद्रिनाद धामी है यह मंदिर भगवान विश्ण को समरपित है अपनी होटल से ब्रेकफास्ट करके आप चेक आउट करें गोरीकुंड से बद्रिनाद की दूरी 208 किलमेटर है तथा यात्रा में लगबग 5 घंटे का समय चमोली, बिरही, पीपल कोटी, जोशी मठ होते हुए आप बद्रिनाद पहुंचेंगे यदि आप सुबह 9 बजे भी गोरीकुंड से निकलते हैं तो 2 बजे तक बद्रिनाद पहुंच जाएंगे रास्ते में ही आप लंच कर लें आप बद्रिनाद धाम में अपनी होटल मे चेक इन करें तता सामान होटल में रखने के बाद आप बद्रिनाद मंदिर में दर्शन के लिए लाइन में लग जाएं दर्शन करने के बाद यदि समय बचे तो आप आसपास के धार्मी किस्थल भी विजिट कर से लें इसके बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें दसवे दिन आप अपनी होटल में सुबह का breakfast जल्दी करें तता हरिदवार के लिए टेक्सी बूक करें इसके बाद आप अपनी होटल से चेक आउट करें तत हरिदवार के लिए अपनी यातरा प्रारंब करें बद्रिनाथ से हरिद्वार की दूरी 313 किलुमेटर है तता यात्रा में 9 से 10 घंटे का समय लगता है यदि आप बद्रिनाथ से सुबह 9 बजे भी निकलते हैं तो आप शाम को 7 बजे तक हरिद्वार पहुंच जाएंगे इसके बाद आप हरिद्वार से यदि कनेक्टिंग ट्रेन या बस हो तो अपने गरह नगर के लिए निकल जाएं यदि ऐसा नहीं हो तो आप हरिद्वार में किसी होटल में चेक इन करें तता रेस्ट करें अगले दिन आप हरिद्वार से अपने ग्रह नगर के और प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी चार धाम यातरा समाप्त होती है इस दस दिन की चार धाम यातरा से जुड़ी प्रमुग बातें इस प्रकार है पहली आप चाहें तो इस पूरी चारदाम यातरा के लिए हरी द्वार से एक ही टेक्सी बुग कर सकते हैं इससे आपको टेक्सी सस्की भी पड़ेगी तता हर जगा टेक्सी बुग करने से बच जाएंगे एवन इससे आपका बहुत सारा समय भी बचेगा साथ ही टेक्सी का ड्राइवर आपको इस पूरी यात्रा में गाइड भी करता जाएगा दूसरा पाइंट है हम हमेशा कहते हैं कि आप होटल आनलाइन ही बुक करें परन्तु इस चारधाम यात्रा में हमारी आपको सलाई है कि आप होटल आनलाइन बुक ना करें क्योंकि यदि यात्रा प्लान में थोड़ा सा भी परिवर्तन हो गया तो सारा booking schedule बिगड जाएगा तता पेसे का भी भारी नुकसान होगा इस यात्रा में भूस खलन या ट्राफिक जाम के कारण कभी-कभी 6-6 गंटी के लिए रास्ते बंद हो जाते हैं इसलिए आप गंतव स स्टार वाली सुईदाई नहीं मिलेगी केवल एक कमरा मिलेगा जिसमें बिस्तर होगा तथा एक बातरूम होगा इसलिए होटल्स को लेकर कोई ज्यादा उम्मीदे ना रखें इस यात्रा में गर्म कपड़े तथा रेंकोट अपने साथ जरूर रखें इस चार धाम यात्र के लिए रेजिस्ट्रेशन कराना जरूरी होता है आप उत्राखन टूरिजम की वेबसाइट पर जाकर चार धाम तीर्थ यात्रा के लिए रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं अब हम इस 10 दिन की चार धाम यात्रा यमनोतरी गंगोतरी केदरनाथ और बद्रिनाथ के अधिकतम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का टेक्सी का कुल किराया लगबक 30,000 रुपे चार लोगों का 10 दिन का होटल का किराया 10,000 रुपे चार लोगों का 10 दिन का भोजन का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ में 10 दिन का अधिक्तम कुल खर्च 50,000 रुपे यदि इसे हम चार से डिवाइड करें तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 12,500 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 12,000 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ की चार धाम यात्रा कर सकते हैं तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही चार धाम यात्रा का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू